Hi everyone, welcome back to my channel simple home tips. अगर आपको खांसी है, कफ़ है, Throat Infection है, गले में सूजन है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपके साथ एक बहुत ही आसान सा gharelu nuskha शेयर करूंगी जिसको एक बार लेने से ही, पहली बार में ही आपको गले में आराम मिलना शुरू हो जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि इसको कैसे बनाना है और सबसे बड़ी बात कि इसको कितनी क्वांटिटी में लेना है, कितनी बार लेना है। आप जब तक पूरा वीडियो नहीं देखेंगे आपको पता नहीं चल पाएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि आजकल सभी को इस नुस्खे की बहुत ज़रूरत है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आजकल ज़्यादातर लोगों को गले में इन्फेक्शन, वायरस, जर्म्स का लंग्स पर अटैक, गले में सूजन, Sore Throat और भी कई सारी प्रॉब्लम्स हैं। गले में अंदर सूजन आ गया है, गले के अंदर टॉन्सिल बढ़ गया है, खाने पीने में गले में दर्द होता है और अगर इन सारी प्रॉब्लम्स के लिए हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो हैवी एंटीबायोटिक्स लेनी पड़ती है और उनका पता ही है आपको कि एंटीबायोटिक्स के कितने सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी गला जल्दी ठीक नहीं होता है, उसको ठीक होने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो आप एक बार इस नुस्खे को लेना शुरू कीजिए, आपको सारी प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। आपको पहली बार लेने से ही फ़ायदा होगा, पीते ही आप महसूस करेंगे कि आपका गला खुलना शुरू हो गया है, गले को आराम आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि इसको बनाना कैसे है। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें गैस पर एक बर्तन रखना है और इसमें डालना है एक गिलास पानी और अब इसमें डालना है एक चम्मच हल्दी पाउडर। कोशिश करें कि हल्दी पाउडर घर की पिसी हुई प्योर हो तो ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। अगर ऑर्गेनिक हल्दी भी आपके पास है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होते हैं जो कि गले के लिए, हमारे रिस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इस पानी को आपको पाँच से सात मिनट तक धीमी आंच पर उबालना है ताकि हल्दी का जो सारा गुण है वह इस पानी में आ जाए। तो पाँच सात मिनट हो चुके हैं और अब मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इसको छान लेना है किसी भी ग्लास में या कप में और अब इसमें हम डालेंगे दस से बारह बूंद नींबू का रस। नींबू का रस डालने के बाद इसको चम्मच से अच्छी तरह से मिला लें और यह रेमेडी जो है बनकर तैयार हो गया है। इसको आप हल्दी वाली चाय भी कह सकते हैं। इसको आपको चाय की तरह ही घूट घूट कर धीरे धीरे पीना है, जैसे आप चाय पीते हैं गरम गरम ही पीना है। पीते ही आप महसूस करेंगे कि आपका गला जो है वह खुलना शुरू हो गया है, गले में रिलैक्स महसूस हो रहा है।
इसको लेने से गले का सूजन कम होगा या फिर आवाज़ नहीं निकल रही है, आवाज़ में भारीपन है, कफ़ से छाती गला जकड़ा हुआ है, कफ़ जमा है, आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है कफ़ की वजह से, तो इस रेमेडी से आपका पूरा जो रिस्पिरेटरी सिस्टम है वह सही से काम करने लगेगा। शरीर में अगर आपको जकड़न भी है, शरीर में पेन हो रहा है, तो वह भी धीरे धीरे सब ठीक होना शुरू हो जाएगा। पहली बार में ही इस रेमेडी का असर दिखना आपको शुरू हो जाएगा। इसे आप दिन भर में दो से तीन बार ले सकते हैं। आप इसको रोज़ाना दो से तीन दिन लीजिए। जब आपको लगे कि आपकी जो प्रॉब्लम्स है वो सारी ठीक हो गई है तो आप इसको लेना बंद कर दीजिए। फ्रेंड्स, ये रेमेडी बहुत ही यूजफुल है और इसको बनाना भी काफ़ी आसान है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं इसी तरह की यूजफुल वीडियो लेकर आती रहती हूँ, तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।